नमस्कार, School Vidyarthi channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है Sonali Jadhav. School Vidyarthi ये चैनल खास करके हमने स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स और उनके पेरेंट्स के लिए बनाया है ताकि उनको पढ़ने में थोड़ी हेल्प हो जाए। <coughs> सब्जेक्ट देखेंगे मराठी, स्टैंडर्ड है 10th, बोर्ड है महाराष्ट्र और ईयर है 2020। सो आज हम देखने वाले हैं क्वेश्चन एंड आंसर वीडियो चुडीवाला इस चैप्टर का, और ये वीडियो 4 पार्ट में बनेगा। ये part 1 है। पहला क्वेश्चन है, शन्नूच्या वागण्यामागील तिचा विचार काय असावा याविषयी तुमचे मत लिहा। ठीक है, सो शन्नू आपको पता है चूड़ी वाला ये चैप्टर में स्टोरी क्या है। अगर आपको नहीं पता होगी तो प्लीज़ आप पहले चैप्टर देखिए, chudivala part 1 part 2 मैंने बनाया है, उसको पहले सुनिए फिर Question answer आप देखिए तो आप ज़्यादा सम-, समझ पाओगे। सो शन्नू नाम की उसकी बीवी है, अब्दुल की बीवी, तो वो अब्दुल के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करती। तो आपका क्या थॉट है कि वो ऐसा क्यों बर्ताव करती होगी अब्दुल के साथ? ठीक है, अब्दुल इतना अच्छा काम करता है फिर भी उसकी वाइफ उसको हमेशा टॉन्ट मारती रहती है, गलत बोलती है। ठीक है, तो वो, वो ऐसा क्यों बिहेव करती है? तो आपका मत यहाँ पे आपको लिखना है। ठीक है, ये स्वमत का क्वेश्चन है। तो इस, ये मैंने आपको क्वेश्चन बताया कि क्वेश्चन का मीनिंग क्या है। ठीक है, शन्नू तिच्या नवऱ्यावर नेहमी रुसलेली असते किंवा तिला अजिबात नवऱ्याने जे काही केलेलं असतं ते पटत नाही, तर तिला ते का पटत नाही याबद्दल, याबद्दल तुम्हाला काय वाटतं, हे तुमचं मत तुम्हाला तिथे लिहायचं आहे। सो स्टार्ट करती हूँ। आंसर मैंने पॉइंट में यहाँ पे लिखे हैं, पर आपको पॉइंट में आंसर नहीं लिखना है, आपको डायरेक्टली लाइन टू लाइन लिखना है। पॉइंट में आपको समझने के लिए देती हूँ, ठीक है। लैंग्वेज में कभी भी कोई भी आंसर पॉइंट में नहीं लिखना होता है, ठीक है। सो पहला देखते हैं, शन्नू ही एक सामान्य गृहिणी आहे। गृहिणी का मतलब होता है हाउसवाइफ, सामान्य मतलब नॉर्मल, ठीक है, ऑर्डिनरी। सो शन्नू ये जो है अब्दुल की वाइफ, वो एक सामान्य गृहिणी है। ती एक सामान्य गृहिणी आहे, म्हणजे घरात काम करणारी, मुलांना सांभाळणारी अशी एक साधारण अशी स्त्री आहे, ती साधारण गृहिणी आहे। ठीक आहे, त्यामुळे तिला तिच्या घराविषयीची कर्तव्ये माहीत आहेत। आता ती सामान्य गृहिणी असल्यामुळे घराविषयीची कर्तव्य म्हणजे घरात काय पाहिजे आणि काय नको, घर कसं चालवलं पाहिजे याबद्दल तिला सगळ्या गोष्टी माहीत आहेत। ठीक आहे, कारण ती घरात राहते, तिचं घरात लक्ष आहे।
थर्ड, आपल्या पतीने चांगला धंदा करावा, खूप पैसे कमवावेत आणि आपले घर नीट चालवावे असे तिला वाटते. आता ती गृहिणी असल्यामुळे आणि घरातली कामं तिला माहीत असल्यामुळे तिला असं वाटतं की तिचा जो पती आहे, जो की अब्दुल आहे, त्याने चांगला धंदा करावा तो बांगड्यांचा आणि त्याच्यातून खूप पैसे मिळवावे आणि त्या पैशाने आपलं आपण घर व्यवस्थित चालवावं. जसं रघुभैया चालवतो तसं आपण सुद्धा आपला बिझनेस व्यवस्थित करून आपलं घर नीट चालवावं, एवढी अपेक्षा तिची नवऱ्याकडून आहे. ठीक है, हिंदी में थोड़ा बताती हूँ पॉइंट नंबर टू से कि देखिए शन्नू ये क्या है, एक सामान्य हाउसवाइफ है, घर में रहने वाली, और उस इसी वजह से उसको सब पता है कि घर में उसकी क्या-क्या कर्तव्य है, क्या-क्या काम है घर का। तो इसके लिए उसकी उसके पति के सा-, आ, मतलब पति से यही अपेक्षा है कि वो अच्छे से काम करे, पैसे कमाए और घर अच्छे तरीके से चलाए। फोर्थ, सणाच्या दिवशी बायका बांगड्या भरायला येतात. ठीक है, तभी उनका टाइम होता है कमाने का, बांगड़ी जो बेचते हैं उनका वही सीज़न का टाइम होता है. कब होता है? जब फेस्टिवल होता है, सण यानी की फेस्टिवल. सो सणाच्या दिवशी बायका तिथे बांगड्या भरायला येतात, जसं की संक्रांत सण ह्या चॅप्टरमध्ये तुम्हाला सांगितलेला आहे. त्याविषयी अब्दुल तपोवनातील स्त्रियांना बांगड्या भरायला जातो. पण त्याच वेळेला अब्दुल जो असतो तो एवढा सणाच्या दिवशी, ज्या दिवशी सगळ्या बायका त्याच्याकडे बांगड्या भरायला येतात खास करून, त्याच दिवशी तो त्याचं दुकान बंद करतो आणि तो तपोवनात जातो त्या कुष्ठरोगी ज्या स्त्रिया आहेत, मुली आहेत, त्यांना बांगड्या भरण्यासाठी. त्यामुळे पैसे कमवण्याची त्याची कमवण्याची संधी तो गमावतो आणि तिथे गेल्यामुळे त्याचं दुकान बंद राहतं आणि कुष्ठरोग्यांना तो बांगड्या जे भरायला जातो ते फ्री ऑफ कॉस्ट भरतो तो, तिथे तो काही कमवत नाही. ठीक आहे, त्याच्यामुळे एकतर तो सणाच्या दिवशी दुकान बंद केल्यामुळे तो लॉसमध्ये जातोच, त्याला काही एक रुपया तर कमाई नसते, पण तो जिथे जातो तिथे सुद्धा तो एक रुपयासुद्धा घेत नाही, तो काम सगळं फ्री करतो, फ्री बांगड्या भरतो. त्याच्यामुळे त्याला पुरेसे पैसे असे काही मिळत नाहीत वर्षभरामध्ये. ठीक आहे, मुलाचा साधा हट्ट देखील त्याला पुरवता येत नाही, म्हणजे त्याच्या मुलाने साधी एखादी गोष्ट कुठली मागितली तरी स-, सुद्धा तो हट्ट देखील त्याला पुरवता येत नाही, कारण पैशांची कमतरता आहे, मोजकेच पैसे त्यांच्याकडे आहेत आणि त्याच्यात त्यांचं घर चालतं. सो ह्या सगळ्या गोष्टी ज्या आहेत ती शन्नू नेहमी बघत असते, तिला या गोष्टी समजत असतात. आणि हे सर्व बघून शन्नू अब्दुलला नेहमी टोचून बोलत असे आणि म्हणूनच जी शन्नू असते ती त्याला म्हणून टोचून बोलत असते की हे असं सगळं आहे की आपण कमवतो आणि आपण आपल्या मुलाचा एक साधा हट्टसुद्धा पुरू शकत नाही, तर मग काय समाजसेवा करायची, कशाला करायची, असं तिचं म्हणणं असतं. पण तिच्या अशा वागण्याचा अर्थ एवढाच की तिच्या कुटुंबाचा ती आधी विचार करते, म्हणजे विचार आधी करते.
पण ती वाईट आहे असं इथे नाही आहे, ती चांगली आहे चांगली नाही असं इथे नाही आहे विषय. फक्त एवढंच आहे की ती समाजाचा विचार नंतर करते आणि स्वतःच्या फॅमिलीचा आणि कुटुंबाचा विचार ती आधी करते, कारण ती एक चांगली गृहिणी आहे. त्याच्यामुळे तिचं जे जग असतं ते तिच्या मुलामध्ये आणि तिच्या नवऱ्यातच असतं. त्यामुळे तिचंही काही चुकत नाही या बाबतीत असं मला वाटतं आणि मी हे ते उत्तरात लिहिले. तुम्हाला काय वाटतं तर तुम्ही ते लिहू शकता. तिच्याबद्दल तुमचं काही वेगळं मत असेल माझ्यापेक्षा तर तुम्ही तेही तुमच्या उत्तरामध्ये लिहू शकता, कारण हे स्वमत आहे, तुमचं मत इथे गृहीत धरलं जातं. ठीक आहे. सो तुम्हाला जसं पाहिजे तसं आन्सर लिहा, पण मला जे वाटलं ते मी इथे लिहिलं आहे. ठीक आहे. इथून आपल्याला थोडंसं हिंदीत समजावायचं आहे. सणाच्या दिवशी बायका बांगड्या भरायला येतात, मतलब जब फेस्टिवल का दिन, त्योहार के दिन जो लेडीज़ लोग होती है वो बांगड्या भरायला, हम्म, बंगड़ी भरने के लिए आती है. पर उसी दिन अब्दुल क्या करता है, वो तपोवन जाता है कुष्ठ रोगी स्त्रियों को बंगड़ी भरने के लिए. तो इसके वजह से उसको पैसे कमाने की जो संधि होती है उस दिन, ज़्यादा पैसे कमाई करने की, तो वो उसको नहीं मिल पाती, वो उसे खो देता है. गमाव तो मतलब खो देता है, और उसी इसी वजह से उसको ज़्यादा पैसे नहीं मिल पाते उस धंधे से. बच्चे का वो सिंपल जो हट, हट मतलब उसकी चाहत, जो छोटी छोटी चाहत भी होता है वो उसको कंप्लीट नहीं कर पाता अब्दुल. और ये सब देखने के बाद जो शन्नू है वो अब्दुल को हमेशा कुछ ना कुछ गलत सलत बोलती है, क्यों आप ऐसे करते हो, उसको टॉन्ट मारती है, उसको बड़ा मतलब थोड़ा सा अ, बुरा बोलती है वो. पर वो जो बर्ताव करती है उसका मीनिंग इतना ही है कि वो सबसे पहले उसके कुटुंब का, उसके फैमिली का, परिवार का वो क्या करती है और ध्यान रखती है, उनका विचार मतलब वो पहले परिवार के बारे में सोचती है, बाद में समाज के बारे में वो सोचेगी, ऐसा यहाँ पे मुझे लगता है. ठीक है. सो हिंदी मराठी दोनों में मैंने एक्सप्लेन किया आंसर क्या है. अभी दूसरा देखिए क्या है, दूसरा क्वेश्चन है, दुसऱ्याला मदत करण्यातला आनंद ज्या प्रसंगातून मिळू शकतो असा प्रसंग लिहा. मतलब आप जब दूसरों को मदद करते हो तो आपको जो हैप्पी वाली फीलिंग आती है ना, तो ऐसा कोई आपको इंसिडेंट बताना है कि आपने देखिए लाइफ में कभी ना कभी किसी को तो मदद की होगी, ऐसा मोमेंट आप ढूंढिए, ऐसा इंसिडेंट आप ढूंढिए माइंड में, आपके मेमोरीज़ में कि कब आपने किसी को मदद की थी और आपको बहुत अच्छा लगा था वो सब करके. सो वो आपको इंसिडेंट यहाँ पे लिखना है. ठीक है. सो मैंने एक रैंडम लिखा है यहाँ पे, पर आप खुद का लिखोगे तो बहुत अच्छा होगा. मैंने एक लिखा है वो आप देख लीजिए कैसे लिखा है. सेंटेंस छोटे रखिए पर मीनिंग बराबर होना चाहिए. ठीक है. नववीची वार्षिक परीक्षा जवळ आली होती, मतलब नाइन्थ स्टैंडर्ड. अभी आप टेंथ के हो तो मैंने नाइन्थ लिखा है इसके लिए कि नाइन्थ स्टैंडर्ड का जो फाइनल एग्ज़ाम होता है उसको मराठी में वार्षिक परीक्षा ऐसे बोला जाता है. सो नववीची वार्षिक परीक्षा जवळ आली होती, मतलब नाइन्थ की जो फाइनल टेस्ट थी वो पास आ गई थी.
त्यामुळे आम्ही सर्वजण अभ्यास करत होतो, इसलिए हम लोग, हम सब लोग स्टडी कर रहे थे, पढ़ाई कर रहे थे। अभ्यास करताना मला कळाले की माझ्या मित्राला, अगर लड़का होगा मित्र लिखना है मतलब जो यहाँ पे मेल आएगा और मैत्रीण मतलब फीमेल फ्रेंड है वो आएगी, ठीक है। सो अभ्यास करताना मला कळले की माझ्या मित्राला किंवा अगर आपको मैत्रीण लिखना है तो मैत्रीण ही लिखो, मित्र लिखना है तो मित्र ही लिखो। मैंने दोनों लिखा है क्योंकि बॉयज़ और गर्ल्स को उनकी चॉइस है इसके लिए। सो माझ्या मित्राला गणित हा विषय अवघड जात आहे। सो स्टडी करने के मतलब पढ़ाई करने के वक्त मुझे एक बात समझ में आई, कळले मतलब समझ में आ गई कि आ, मेरे दोस्त को जो मैथ्स सब्जेक्ट है, गणित यानी कि मैथ्स, वो बहुत ही डिफ़िकल्ट जा रहा है, अवघड यानी कि डिफ़िकल्ट जा रहा है। त्यावेळी मी तिला, अभी यहाँ पे लड़का होगा तो क्या होगा, त्याला होगा, ठीक है, त्याला, एक मिनट, तिला स्लैश यहाँ पे अगर लड़का लिख रहे हो आप, मित्र लिख रहे हो तो यहाँ पे त्याला आएगा, ठीक है। ये मैं पीपीटी में बाद में जाके करेक्ट करूँगी जब आपको पीडीएफ दूंगी लिंक, ठीक है। त्यावेळेला मी तिला किंवा त्याला शाळा सुटल्यावर त्याच्या घरी, इथे पण त्याच्या घरी जाऊन त्याला एक तास गणित विषय शिकवला। और तब जब मुझे ये बात समझ में आई कि उसको मैथ्स ये सब सब्जेक्ट है वो डिफ़िकल्ट जा रहा है, तब हर दिन उसके बाद का हर दिन मैं क्या करता था, स्कूल छूटने के बाद उसके घर पे एक तास मतलब वन आवर, ठीक है, एक घंटा जाके मैं उसको मैथ्स सिखाता था। तिने सुद्धा, अगर लड़का होगा तो त्याने सुद्धा, ठीक है, ये करेक्ट मैं आपको करके देती हूँ। त्याने सुद्धा किंवा तिने सुद्धा खूप मेहनत घेतली, मतलब उसने भी बहुत मेहनत की थी, हार्डवर्क किया था, ऐसा नहीं कि मेरी मेहनत है सामने वाले की भी मेहनत होनी चाहिए। अशा प्रकारे परीक्षेच्या आधी तिला किंवा त्याला गणित विषय सोपा वाटू लागला। और इस तरह से प्रैक्टिस करने की वजह से उसको परीक्षेच्या आधी मतलब एग्ज़ाम के पहले ही उसको गणित जो विषय था वो इजी लगने लगा। जैसे कि अभी आपको marathi subject इजी लग रहा है, ठीक है, वैसे ही ये बात है। तिला मदत करून मला देखील खूप आनंद झाला, मतलब उसको हेल्प करके, यहाँ पे लड़का होगा तो त्याला, सो त्याला मदत करून मला खूप आनंद झाला, मतलब उसको हेल्प करके मुझे भी बहुत आनंद हुआ, बहुत ही खुशी महसूस हुई, जैसे कि मुझे होती है आपको सिखाने के बाद। तिला शिकवताना माझासुद्धा गणित विषयाचा अभ्यास खूप पक्का झाला, मतलब यहाँ पे त्याला होगा, लड़का होगा तो। सो उसको सिखाते वक्त, शिकवताना मतलब उसको जब मैं सिखाती थी या फिर सिखाता था, तो मेरा सुद्धा, मेरा माझा सुद्धा मतलब मेरा भी गणित विषय का जो स्टडी था, जो पढ़ाई थी, वो बहुत ही पक्की हो गई। मतलब जब आप ये चीज़ आप जब कभी किसी को पता नहीं कितने लोगों ने ये एक्सपीरियंस किया है, पर जब आप किसी को एक चीज़ सिखाते हो जो आपको आती है और आप किसी और को सिखा रहे हो तो आप उसमें और मास्टर करते हो, आपको वो चीज़ और ध्यान में रहती है, ठीक है। तो आपका भी वहाँ पे प्रॉफिट होता ही है, ठीक है। सो तब जाके देखिए, ज्ञान हे दिल्याने वाढते ही गोष्ट तेव्हा मला समजली। मतलब हम सब जगह से सुनते हैं कि नॉलेज देने से बढ़ता है, नॉलेज देने से बढ़ता है, पर वो चीज़ एक्सपीरियंस करनी होती है, ठीक है। कोई भी बोलेगा और आप बोलोगे हाँ ठीक है होता होगा, पर जब आप उसको खुद एक्सपीरियंस करोगे तो वो चीज़ आप तभी एक्सपीरियंस करोगे जब आप खुद ट्राई करोगे। सो यहाँ पे मुझे समझ में आया कि मैंने उसको सिखाया, ज्ञान दिया तो मेरा भी ज्ञान बढ़ा, तो ये जो चीज़ है वो मुझे समझी इस दौरान। दुसऱ्याला मदत करण्यात जो आनंद मिळतो तो आनंद खूप महत्त्वाचा असतो। मतलब हम जब दूसरे को हेल्प करते हैं तो जो खुशी मिलती है, वो जो खुशी होती है वो सबसे महत्वपूर्ण खुशी होती है हमारे लाइफ में। तो आनंद आपण कधीच विसरत नाही असे मला वाटते। और वो जो हैप्पीनेस है वो हम लोग लाइफ में कभी भी नहीं भूलते, क्योंकि हमें बहुत अच्छा लगता है कि हमने किसी की हेल्प की और सामने वाला बहुत ही खुश है हमारी हेल्प से। तो वो जो हैप्पीनेस वाला फीलिंग होता है वो हम लोग कभी कभी नहीं भूलते, ऐसे मुझे लगता है। और ये पूरा स्वमत मैंने मेरे तरीके से लिखा है। अगर आपको थोड़ा कुछ ऐड करना है, कम करना है तो आप आपके ऊपर है, आप कर सकते हो, ठीक है। पर कम मत करिए, ज़्यादा ही रखिए, क्योंकि स्वमत बड़ा ही आता है, ठीक है। सो आपको ये बात समझी होगी। और सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे चीज़ मुझे ये महसूस हुई कि देखिए, आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होइए। अगर लड़का, मतलब बहुत सारे बॉयज़ हैं वो वीडियो देख रहे हैं, तो वहाँ पे वो लड़के के तरीके से ही लिखेंगे, तो वहाँ यहाँ पे वो मित्र ऐसे ही लिखेंगे, तो उसके बाद में सब उसी के जैसा आएगा, उसी लिंग में आएगा, ठीक है। सर्वनाम आप उसी का यूज़ करोगे। अगर लड़कियाँ जो वीडियो देख रही है वो मैत्रीण लिखेंगे, हाँ फीमेल फ्रेंड, तो बाद में सभी जगह पे तिला, तिचा, ऐसे ही आप फीमेल ही सर्वनाम यूज़ करोगे। ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखिए। यहाँ पे जो मैंने बाद में फीमेल फीमेल ही किया है, क्योंकि मैं भी फीमेल हूँ तो वैसे ही लिखने की आदत होती है हमारे माइंड सेट में, तो इसके लिए मैंने फीमेल लिखा है, पर मैं स्लैश में करके मेल का जो भी आता है त्याचा, तो वो मैं आपको पीपीटी में करेक्ट करके पीडीएफ लिंक जो है इसका वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, ताकि आपको आ, वो मिल जाए, आप उसको नोटबुक में लिख पाओ, ठीक है। सो एक बार फिर से हम लोग पूरे दोनों आंसर अच्छे से पढ़ते हैं और फिर हमारा वीडियो क्लोज करते हैं। स्टार्ट. शन्नूच्या वागण्यामागील तिचा विचार काय असावा याविषयी तुमचे मत लिहा.
शन्नू ही एक सामान्य गृहिणी आहे. त्यामुळे तिला तिच्या घराविषयीची कर्तव्ये माहीत आहेत. आपल्या पतीने चांगला धंदा करावा, खूप पैसे कमवावेत आणि आपले घर नीट चालवावे असे तिला वाटते. सणाच्या दिवशी बायका बांगड्या भरायला येतात. त्या दिवशी अब्दुल तपोवनातील स्त्रियांना बांगड्या भरायला जातो. त्यामुळे पैसे कमवण्याची संधी तो गमावतो. त्यामुळे पुरेसे पैसे मिळत नाहीत. मुलाचा साधा हट्ट देखील पुरवता येत नाही. हे सर्व बघून शन्नू अब्दुलला नेहमी टोचून बोलत असते. पण तिच्या अशा वागण्याचा अर्थ एवढाच की ती तिच्या कुटुंबाचा विचार आधी करते. सेकंड, दुसऱ्याला मदत करण्यातला आनंद ज्या प्रसंगातून मिळू शकतो असा प्रसंग लिहा. नववीची वार्षिक परीक्षा जवळ आली होती. त्यामुळे आम्ही सर्वजण अभ्यास करत होतो. अभ्यास करताना मला कळाले की माझ्या मित्राला किंवा मैत्रिणीला गणित हा विषय अवघड जात आहे. त्यावेळी मी तिला शाळा सुटल्यावर तिच्या घरी जाऊन तिला एक तास गणित विषय शिकवला. तिने सुद्धा खूप मेहनत घेतली. अशा प्रकारे परीक्षेच्या आधी तिला गणित विषय सोपा वाटू लागला. तिला मदत करून मला देखील खूप आनंद झाला. तिला शिकवताना माझासुद्धा गणित विषयाचा अभ्यास खूप पक्का झाला. ज्ञान हे दिल्याने वाढते ही गोष्ट तेव्हा मला समजली. दुसऱ्याला मदत करण्यात जो आनंद मिळतो तो आनंद खूप महत्त्वाचा असतो. तो आनंद आपण कधीच विसरत नाही असे मला वाटते. ओके, दैट्स इट. सो आपको दोनों आंसर यहाँ पे समझ में आए हैं. अगर समझ में आए हैं, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए टाइम पे. और कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट कीजिए. Thank you so much for loving me, supporting me. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद.